आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन हमारे पास दिया है प्रक्रथन और कारण के रूप में। प्रक्रथन क्या कह रहा है? प्रक्रथन कह रहा है कि ठोसों में अनुदैर्ध्य तथा अनुप्रस्थ दोनों प्रकार की तरंगें संचरित होती हैं, लेकिन संचरित हो सकती हैं, लेकिन गैसों में सिर्फ अनुदैर्ध्य तरंगें ही संचरित होती हैं। और कारण के तौर पर कहा है कि अनुप्रस्थ तरंग जो है उसके संचरण के लिए माध्यम में दृढ़ता होनी आवश्यक होती है। इस कारण से ही गैसों में सिर्फ अनुदैर्ध्य तरंगें ही संचरित हो पाती हैं। तो यहाँ पर हमें प्रक्रथन और कारण में संबंध देखना है। तो पहला हमें कहा है कि प्रक्रथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही स्पष्टीकरण भी देता है। दूसरा है कि प्रक्रथन और कारण दोनों सही हैं किंतु कारण कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं देता। तीसरा है प्रक्रथन सही है किंतु कारण गलत है। और चौथा प्रक्रथन और कारण दोनों गलत हैं। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है वो हमें समझना है। क्वेश्चन पे जहाँ हम देखें तो बात की गई है तरंग की। तरंग यहाँ पर दो प्रकार के प्रकृति के रूप में संचरित होते हैं। एक होता है अनुदैर्ध्य तरंग, जिसमें जो तरंग होते हैं इनमें तरंग संचरण की जो दिशा होती है उसमें ही कण जो है वो कंपन करते हैं। तो अनुदैर्ध्य तरंग के लिए तरंग संचरण की दिशा में ही माध्यम के कण संचरित होते हैं, क्रमशः संपीड़न और विरलन के रूप में क्रमागत रूप से। इस तरह से अगर हम बात करें अनुप्रस्थ तरंगों में, तो अनुप्रस्थ तरंगें जो होती हैं वो माध्यम में जब गमन करती हैं तो उनके तरंग संचरण की जो दिशा है उसके लंबवत जो माध्यम के कण हैं वो कंपित होते हैं। ठीक है, तो अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ तरंगों में हमें अंतर मिल गया। अभी हम बात करें अनुदैर्ध्य तरंगों के लिए, उसमें जो संचरण होता है वो क्रमशः संपीड़न एवं विरलन के माध्यम से होता है। ठीक, इसी प्रकार से अगर हम बात कर लें कि अनुप्रस्थ तरंग की, तो अनुप्रस्थ तरंग में क्रमशः श्रृंग और गर्त प्राप्त करके, श्रृंग एवं गर्त प्राप्त करके ये दोनों क्या करते हैं, कंपित होते हैं। ठीक है, माध्यम के कण जो है कंपित होते हैं और तरंग संचरण की दिशा एक नियत दिशा पर होती है। अब जैसा कि बोला गया है कि ठोसों में अनुदैर्ध्य अनुप्रस्थ दोनों प्रकार की तरंगें संचरित हो सकती हैं, तो अभी हम इनके माध्यमों की बात करें तो देखिए अनुप्रस्थ तरंगें जो होती हैं उन्हें माध्यम में संचरित होने के लिए माध्यम की जो दृढ़ता है उसकी आवश्यकता होती है। माध्यम यहाँ पर इनके संचरण के लिए दृढ़ होना चाहिए। ठीक है, दृढ़ का मतलब ये है कि दृढ़ता अगर होगी तो इसमें प्रत्यास्थता का गुण होगा, उस माध्यम में प्रत्यास्थता का गुण होगा और प्रत्यास्थता के गुण के कारण ही वहाँ क्रमशः श्रृंग और गर्त की स्थितियां आ सकती हैं। और यही हम बोलें प्रत्यास्थता की, तो वो विरूपण प्रकार का प्रत्यास्थता होना चाहिए। ठीक है, विरूपण क्या होता है, एक तरह से एक ऐसा बल लगेगा जो उसकी स्थिति को परिवर्तित करने का प्रयास करेगा, उस माध्यम की स्थिति को बदलने का प्रयास करेगा। लेकिन विरूपण प्रत्यास्थता जो होती है वो उस जो कारण है या विरूपण बल का जो कारण है उसका विरोध करेगा, तो उसे ही हम बोलते हैं विरूपण प्रत्यास्थता। और अगर हम इसे ध्यान दें तो गैसों में ये विरूपण प्रत्यास्थता नहीं पाई जाती। ठीक है, तो गैसों में सामान्य तौर पर प्रत्यास्थता का गुण नहीं होता है और विरूपण प्रत्यास्थता की बात की जाए तो विरूपण प्रत्यास्थता का गुण गैसों में नहीं होता है। इसके अलावा अगर हम ये देख लें कि ठोसों में ये गुण हो तो ठोसों में।
ठोसों में कौन कौन से गुण? विरूपण और साथ साथ इसके आयतन प्रत्यास्थता दोनों का गुण होता है, आयतन प्रत्यास्थता, ठीक है, दोनों प्रकार का गुण होता है। तो इस तरह से ही जो ठोस हैं, ठोस में आसानी से अनुप्रस्थ तरंगें भी कंपित कर जाती हैं अनुदैर्ध्य तरंगों के अलावा, जबकि अनुदैर्ध्य तरंगों के लिए कोई विशेष माध्यम में आ, उनके गुण की आवश्यकता नहीं होती है। केवल अनुप्रस्थ तरंगों के रूप में बताया तो अनुप्रस्थ तरंगों में उसे संचरित होने के लिए माध्यम के दृढ़ और उसके प्रत्यास्थ होने की आवश्यकता होती है। जो विरूपण प्रत्यास्थता का गुण होता है वो गैसों में नहीं होता है, ठोसों में होता है। तो ठोसों में जो अनुप्रस्थ तरंग है वो संचरित हो सकती हैं और अनुदैर्ध्य तरंगें जो होती हैं वो सामान्य तौर पर किसी भी माध्यम में संचरित हो सकती हैं, चाहे हम उसे ठोस ले लें, चाहे हम गैस ले लें या किसी द्रवीय माध्यम की बात कर लें, ठीक। तो इस तरह से अगर हम देखें कि ठोस में या ठोसों में अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों प्रकार की तरंगें संचरित हो सकती हैं तो वो सही है, जबकि गैसों में सिर्फ अनुदैर्ध्य तरंगें संचरित होती है, ये हमने देखा, ये सही है। कारण के तौर पर बोला है कि अनुप्रस्थ तरंग संचरण के लिए माध्यम में दृढ़ता होना आवश्यक है, तो हाँ, गैसीय माध्यम में दृढ़ता नहीं होती है, इसलिए वहाँ पर अनु, अनुप्रस्थ तरंगें संचरित नहीं हो सकती हैं, तो कारण भी यहाँ पर सही है, ठीक है। प्रक्क्थन सही, कारण सही और कारण प्रक्क्थन की सही व्याख्या भी कर रहे हैं। कौन से विकल्प में मिलेगा? विकल्प ए पर। तो विकल्प एक क्वेश्चन का आंसर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।